नमस्कार, मेरा नाम है दीपक निगम और आप देख रहे हैं Balaji Homes Enterprises. आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाने जा रहे हैं 80 गज में बने हुए डेढ़ मंजिल मकान, जो कि आपको 24 फीट चौड़े रोड पर मिलेंगे। हमारे काफ़ी सारे दर्शक हमसे कहते थे, सर अगर कोई चौड़े रोड पर नई बनी हुई प्रॉपर्टी आए तो आप हमें बताइए। ये मकान बहुत ही शानदार बने हुए हैं। ये आपके मकानों का फ्रंट एलिवेशन है। 80 गज में डेढ़ मंजिल ये मकान बने हुए हैं। इसमें आपको टू बी एच के नीचे और वन बी एच के ऊपर बना हुआ मिलेगा। ये सामने देखिए, मकान के आगे का रास्ता 24 फीट चौड़ा है और इंटरलॉक टाइल्स इस पर लग चुके हैं। आसपास पूरी बसावट हो चुकी है। इस सोसाइटी का मेन रास्ता लगभग 40 फीट चौड़ा है। अच्छे स्कूल, हॉस्पिटल, जन सुविधाएँ सभी पास और पैदल की दूरी पर आपको मिल जाएंगी। ये आपके मकान का फ्रंट एलिवेशन है। इसमें आपकी मेन एंट्री रहेगी जहां ये गेट लगा हुआ है और एक आपको साइड एंट्री मिलेगी। ये देखिए, इसमें आपको पार्किंग का स्पेस मिलेगा। यहाँ पर आप अपनी गाड़ी पार्क कर सकते हैं, जैसे छोटी गाड़ी वैगनार, सेंट्रो टाइप गाड़ी आप यहाँ पार्क कर सकते हैं। ये आपकी साइड एंट्री रहेगी। ये बाहरी कमरा है आपका। इसमें आपको फोर सीलिंग हो करके मिलेगी। इसका जो नीचे फर्श है उस पर टाइल्स लगे हुए हैं। 80 गज में थ्री बी एच के ये प्रॉपर्टी बनी हुई है। इससे जुड़ी समस्त जानकारी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप हमारा डिस्क्रिप्शन एक बार ज़रूर पढ़ लीजिए। ये आपका पूरा लिविंग और डाइनिंग एरिया रहेगा। इसमें ऊपर छत पे आपको फोर सीलिंग मिलेगी और सामने की ओर आपका एक बाथरूम रहेगा जो आपको कॉमन मिलेगा और एक रूम आपको अंदर की तरफ मिलेगा। ये आपका किचन है जो कि आपको सेमी मॉडुलर मिलेगा। वेंटिलेशन के लिए देखिए इसमें विंडो लगा हुआ है। ऊपर छत पे फोर सीलिंग करवाई गई है। बहुत ही शानदार प्रॉपर्टी है। ये आपका बाथरूम रहेगा। इसमें ऊपर तक टाइल्स लगे हुए हैं। यदि आपने अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि समय पर आपको और नई नोटिफिकेशन मिल सके। ये आपका अंदर का बेडरूम रहेगा। इसकी छत पे ऊपर आपको कंसील्ड लाइट लगी हुई मिलेगी और इसका जो फर्श है इस पे आपको टाइल्स लगे हुए मिलेंगे। गाजियाबाद के Govindpuram क्षेत्र में आपको ये प्रॉपर्टी मिलेगी। ये आपका अटैच बाथरूम रहेगा रूम के साथ। वेंटिलेशन के लिए इसमें देखिए रूम में विंडो लगी हुई है, पीछे साफ्ट है। ये आपका पूरा लिविंग और डाइनिंग एरिया है और एक कमरा और बाथरूम आपको ऊपर छत पे बना हुआ मिलेगा। ये लिविंग और डाइनिंग एरिया की फोर सीलिंग है।
इस कॉलोनी के सभी रास्ते 22 फीट, 24 फीट, 25 फीट चौड़े हैं। ये आपका बाहरी रूम है। टू बी एच के ये नीचे बना हुआ है और वन बी एच के ऊपर बना हुआ है। हमारे काफ़ी सारे दर्शक कहते थे, सर अगर कोई अच्छी प्रॉपर्टी बनी हुई आए और कम बजट की हो तो आप हमें बताइए। ये इसका पूरा पार्किंग का स्पेस रहेगा। जीने पर ग्रेनाइट पत्थर लगा हुआ है, एसएस की ग्रिल लगी हुई है। इससे जुड़ी समस्त जानकारी आपको हमारी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यदि आपने अभी हमारा फेसबुक पेज फॉलो नहीं किया है तो उस पेज को ज़रूर फॉलो कर लीजिए और आप हमारी वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं। वहाँ मैं लगातार नई प्रॉपर्टियों से जुड़े हुए अपडेट डालता रहता हूँ। आप हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करिए और हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट को भी फॉलो करिए। उनके सभी के लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और मैं अब प्रयास करूंगा कि आप लोगों तक जो शॉर्ट वीडियो होते हैं, एक मिनट के, दो मिनट के, वो वीडियो मैं आप लोगों तक इंस्टा के ज़रिए पहुंचाऊं। ये आपका ऊपर का कमरा रहेगा और इसके बाहर आपकी बालकनी रहेगी। बालकनी में एसएस की ग्रिल लगी हुई है। टफ एंड ग्लास में इसकी जो है कोटिंग करवाई गई है। ये देखिए एसएस की इसमें ग्रिल है और उसके साथ टफ एंड ग्लास आपको लगा हुआ मिलेगा। ये आपका डिज़ाइन रहेगा फ्रंट का। बालकनी काफ़ी अच्छे स्पेस में आपको मिलेगी। आसपास यहाँ पूरी बसावट हो चुकी है। सभी जन सुविधाएँ पास और पैदल की दूरी पर आपको मिलेंगी। इस कॉलोनी में आप दुकान भी खरीद सकते हैं, फ्लैट भी खरीद सकते हैं, मकान भी खरीद सकते हैं। ये आपकी पूरी छत है जो अभी खाली है और पीछे की तरफ आपको ये बाथरूम बना हुआ मिलेगा। इसमें इंडियन सीट लगी हुई है और आपका बाथरूम रहेगा। इस प्रॉपर्टी की अगर आप कीमत जानना चाहते हैं तो आप हमारा डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए। और एक अपडेट आप लोगों का और है कि हमारे जो वीडियो छः महीने से एक साल पुराने हैं और अगर आप वो प्रॉपर्टी देखते हैं तो हो सकता है कि उस क्षेत्र के रेट में प्रॉपर्टी आपको ना मिले और वहाँ जो प्रॉपर्टी के रेट हैं वो बढ़ चुके हैं। ये आसपास की पूरी लोकेशन है, क्योंकि आप लोग हमारे पुराने वीडियो देखते हो और उसके बाद आपकी जब फ़ोन कॉल आती है कि सर इसमें जो है रेट आपने कुछ और दिखाया है, अभी रेट कुछ वहाँ और है, तो जो वीडियो छः महीने से एक साल पुराने हो चुके हैं वहाँ रेट में अभी बदलाव हुआ है। ये आसपास की पूरी लोकेशन है, इस तरह की कि आपको यहाँ पर रिहाइश मिलेगी। तो आज के इस वीडियो में हमने आपको दिखाया 80 गज में बना हुआ डेढ़ मंजिल मकान। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और नया लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।